Hello friends, this is Raj Yadav and welcome back to chalaak study YouTube channel. तो फ्रेंड्स, EMRS की रिक्रूटमेंट्स आई हुई हैं वेरियस सब्जेक्ट्स के लिए। तो क्या क्या सब्जेक्ट्स के यहाँ पर रिक्रूटमेंट है, क्या क्या सब्जेक्ट की वैकेंसी है और क्या क्या क्वालिफिकेशन मांगा गया है, पूरी जानकारी आगे इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe जरूर कर लीजिए कर लीजिएगा इसी तरह के अपडेट्स पाने के लिए। साथ ही बगल वाले बेल आइकन को प्रेस करके उसको ऑल पर सेट कर लीजिएगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो रिक्रूटमेंट आई हुई है, सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं अपना नोटिफिकेशन। तो दोस्तों यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कुल मिलाकर के जो तीन एकलव्य विद्यालयों से रिक्रूटमेंट आई हुई है, ठीक है, तीन एकलव्य विद्यालय से रिक्रूटमेंट है और यहाँ पर पीजीटी और टीजीटी दोनों के लिए है। तो सब्जेक्ट यहाँ पर दिए गए हैं, पीजीटी जो है फिजिक्स है आपका, पीजीटी भौतिकी, टीजीटी अंग्रेजी है, टीजीटी गणित है, टीजीटी अंग्रेजी, टीजीटी विज्ञान है। इसके अलावा टीजीटी गणित है, टीजीटी अंग्रेजी है, टीजीटी विज्ञान, टीजीटी हिंदी के रिक्रूटमेंट्स यहाँ पर आई हुई हैं, ठीक है। तो यहाँ पर और क्या दिया गया है रिक्रूटमेंट के बारे में, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रेस विज्ञप्ति में दिया गया है कि रायगढ़ जिले के अंतर्गत संचालित बालक एकलव्य आवासीय विद्यालय छोटे मुड़पार खरसिया जिला रायगढ़ संयुक्त एकलव्य आदर्शी, यानी कि यहाँ पर जो तीन स्कूलों के नाम दिए गए हैं, ठीक है, ये तीनों स्कूल हैं एकलव्य स्कूल और EMRS के। और यहाँ पर दिया गया है कि शैक्षणिक सत्र 21-22 के लिए मानदेय पर अतिथि शिक्षक, यानी कि ये ये पार्ट टाइम आपका रिक्रूटमेंट होगा, ठीक है, पीजीटी टीजीटी के पदों पर भर्ती हेतु 8/10/2021 को शाम के 5 बजे तक आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। यहाँ पर से आप देख सकते हैं कार्यालय कलेक्टर आदिवासी विकास शाखा जिला रायगढ़ छत्तीसगढ़ का ये रिक्रूटमेंट है। तो यहाँ पर से आप इसकी शैक्षणिक अर्हताएं देख पाएंगे। पीजीटी हेतु 55% आपका चाहिए, 55% किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से। इसके अलावा स्नातकोत्तर उपाधि और एक वर्ष का कार्यानुभव यहाँ पर आपसे मांगा गया है। किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से बीएड एमएड की उपाधि मांगी गई है। आवेदक छत्तीसगढ़ का मूल निवासी होना चाहिए। टीजीटी टीजीटी के लिए जो है आपके ग्रेजुएशन में 50% मांगा गया है। एक साल का कार्यानुभव भी यहाँ पर मांगा गया है। बीएड या एमएड होना चाहिए। आवेदक छत्तीसगढ़ का मूल निवासी होना चाहिए। नियम व शर्तों पर एक नज़र डाल लेते हैं तो आयु सीमा जो है 21 से 25 35 वर्ष तक की यहाँ पर बोली गई है। अभ्यर्थी को स्वयं उपस्थित होकर आवेदन पत्र जो है प्रस्तुत कर सकते हैं। रायगढ़ जिले के मूल निवासियों को प्राथमिकता दी जाएगी। तो इस तरह से ये रिक्रूटमेंट की कुछ खास बातें हैं। यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर raigarh dot G O V dot in पर आप जो है इस प्रपत्र को डाउनलोड कर पाएंगे और विस्तृत जानकारी के लिए, ठीक है, आवेदन पत्र का प्रारूप यहाँ पर दिया गया है। तो जो भी इसके लिए एलिजिबल कैंडिडेट हैं वो यहाँ पर जो है आवेदन कर सकते हैं। तो ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते हैं। यहाँ वेबसाइट पर भी आप देख सकते हैं, ये रायगढ़ का वेबसाइट है, रायगढ़ सीजी का। इस वेबसाइट पर आ करके आपको रिक्रूटमेंट वाले सेक्शन पे जा करके थर्ड नंबर में आपको एक रिक्रूटमेंट गेस्ट टीचर का रिक्रूटमेंट दिखेगा, यहीं पर सारे पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाएंगे। इस वेबसाइट का लिंक भी मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे दूंगा, वहां पर से भी आप डायरेक्ट इस पर आ सकते हैं। तो I hope video आपको पसंद आया होगा, लाइक share जरूर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो subscribe कर दीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।